Hello friends, welcome to RD cooking. मैं हूं पूनम और आज मैं लाई हूं बहुत ही टेस्टी हेल्दी सी रेसिपी जो बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर से देखिएगा। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। या कढ़ाई में थोड़ा सा ही मैंने ऑयल लिया था, एक चम्मच जितना, उसमें जीरा राई आधे आधे चम्मच जितना डाल दिया। दो हरी मिर्ची बारीक कटी हुई या टेस्ट के अकॉर्डिंग हरी मिर्ची डालिएगा। थोड़ा सा इसको चटका लेंगे, उसके बाद मैं इसमें ऐड कर रही हूँ हरी लहसुन लगभग हाफ कप जितनी। आप सोच रहे होंगे यार ये पूनम हरी लहसुन का क्या काम है इसमें, आप चाहे तो सूखी लहसुन भी डाल सकते हो। प्याज एक छोटा इसमें डाल देंगे, या लहसुन प्याज नहीं खाते हो तो ये दोनों चीज़ें आप स्किप कर लीजिएगा। इसमें मैं डाल दूंगी बीट रूट। तो सब्जियों को आपको पकाना बिल्कुल भी नहीं है ज़्यादा, बस आधा आधा मिनट ही आपको घुमाना है, बहुत ज़्यादा बिल्कुल भी नहीं पकाना है। तो मैंने एक बीट रूट लिया था जिसको ग्रेट करके इसमें मैंने डाल दिया है। अब बस इसमें डाल देना है हमें पानी। तो दो कटोरी, दो कप जितना पानी इसमें डाल देंगे। तो ये बड़ी साइज़ की कटोरी है, मतलब कप की मेज़रमेंट जितनी है। अब इसमें मैं डाल दूँगी मेथी, एक कप जितनी मेथी बारीक कटी हुई, वॉश की हुई बारीक कटी हुई मेथी है। इसको मिला देंगे पानी में, थोड़ा सा उबाल आने देंगे। नमक ऐड कर देंगे इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग, और थोड़ी सी ऑरिगेनो मैं स्प्रिंकल कर दे रही हूँ, लगभग हाफ हाफ टी स्पून जितने, या जितना आपको पसंद हो इनका टेस्ट। चिली फ्लेक्स भी डाल देंगे इसमें आधे चम्मच जितना, और बस पानी में उबाल आने देंगे। और जैसे ही पानी उबलने लग जाएगा ना, इसमें डाल देंगे हम सूजी, एक कटोरी जिससे मैंने पानी लिया था उसी से ही मैं सूजी लूँगी, और चावल का आटा। तो एक एक कप हमें ये डालना है, सूजी भी और चावल का आटा भी। और धीमी आंच करते हुए इसको हमें बहुत अच्छे से मिक्स करना है ताकि इसका ना डो बन जाए। तो बिल्कुल स्लो फ्लेम पे आपको मिक्सअप करना है अच्छी तरह से। पानी और एक्स्ट्रा बिल्कुल भी नहीं लगेगा, एकदम परफेक्ट सा मेज़रमेंट मैंने आपको बताया है पानी का और आटे का। मिक्स करते जाना है और जैसे आपको लगे डो की तरह बन चुका है तो फ्लेम को आप ऑफ़ कर लीजिएगा और इसको हम ढककर छोड़ देंगे 10 मिनट के लिए। तो 10 मिनट इसको रेस्ट करने दीजिएगा। उसके बाद ये जब ठंडा हो जाए, परात में निकाल दिया है मैंने इसे। अब इसका ना आटा बिल्कुल अच्छे से गूंद के हम रेडी कर लेंगे, एक साथ इसको कर लेंगे। और बढ़िया सी ये मैं आपको बता रही हूँ, आप breakfast पे भी बना सकते हो, रात में डिनर में कुछ समझ में नहीं आया तो ये ज़रूर से आप ट्राई कीजिएगा। तो डो बन चुका है हमारा, चलिए एक लोई उठा लेते हैं और पहले हम इसका सेकेंगे पराठा। तो इसको पराठे की तरह बनाएंगे और फिर मैं आपको बताऊंगी कि इसको पिज़्ज़ा की तरह आप कैसे बना सकते हो ताकि बच्चे जो है ये हेल्दी सा पराठा खा सके। एकदम हेल्दी सा पिज़्ज़ा हो जाएगा ये। पॉलीथीन की शीट मैंने ली है, इसको थोड़ा सा ऑयल लगा के ग्रीस कर लिया ताकि अच्छे से हम इसको बना सके पराठे को। नॉर्मली अगर आप बेलोगे चकले बेलन पे तो थोड़ा चिपक सकता है ये, तो आप पॉलीथीन की शीट रख के इस तरह से फैलाओगे या फिर ऊपर से आप बेलन से बेल लो वो भी चलेगा। मैं उंगलियों से ही फैला दे रही हूँ। और बस ये जो हमारा पराठा है बन के बिल्कुल तैयार है, मतलब बिल चुका है ये बहुत अच्छी तरह से उंगलियों से। अब इसको तवे पे आपको बस सेकना है। तो जैसे नॉर्मली हम पराठे सेकते हैं ना, बस वैसे ही आपको सेकना है इसमें, लेकिन ऑयल बिल्कुल भी नहीं लगाएंगे हम, बिना ऑयल के इसको सेकेंगे, बहुत ही बढ़िया बनता है। आप इसको ट्राई ज़रूर से कीजिएगा।
आप पिज़्ज़ा की तरह नहीं बनाना चाहते हो, नॉर्मली आप नाश्ते में आप ये वाले पराठे ट्राई कीजिए, मस्त लगेंगे खाने में, बहुत बढ़िया बनते हैं। तो मैं इसको प्लेट में निकाल दे रही हूँ। एक और पराठा मैंने बना लिया तो दो पराठे यहाँ पे मैंने बना दी। अब बच्चों को इसको कुछ इनोवेटिव करके कैसे खिलाना है तो मैंने क्या किया, यहाँ पे इसके ऊपर सॉस लगा दी। तो कोई भी सॉस जो आपके बच्चों को पसंद हो, वो सॉस आप इसके ऊपर फैला दीजिएगा और इसके ऊपर लगा देंगे हम चीज़। तो बच्चों को वैसे ही चीज़ वीज़ बहुत पसंद आते हैं ना तो मैंने सोचा आज बच्चों को कुछ डिफरेंट तरीके से बना के खिलाऊँ ये पराठे में। आप अगर चीज़ नहीं डालना चाहते हो तो आप पनीर का भी इस्तेमाल कर सकते हो। या नॉर्मली जैसे मैंने कहा, ऐसे ही सिंपल आप पराठे बना लीजिएगा। ऑयल घी या बटर लगा के आप पराठों को सेक भी सकते हो। थोड़े से चिली फ्लेक्स ऑरिगेनो इसके ऊपर स्प्रिंकल कर दे रही हूँ मैं। और ये जो दूसरी रोटी बनाई है, इससे इसको कवर कर देंगे। अब दूसरी रोटी के ऊपर भी सॉस फैला देंगे। तो मैं आज यहाँ पे सिंपल टोमेटो सॉस का यूज़ कर रही हूँ और पास्ता पिज़्ज़ा सॉस या शेज़वान चटनी भी लगा सकते हो यहाँ पे, या मेयोनीज़ भी आप अप्लाई कर सकते हो। कुछ वेजीज़ जैसे कि लाल और हरे शिमला मिर्च, टमाटर, प्याज या जो पसंद हो आपको, वो आप वेजीज़ लगा दीजिएगा। उसके ऊपर से भी मैं चीज़ लगा दे रही हूँ। तो चीज़ भी आप अपनी पसंद का जो अवेलेबल हो घर पे या जो बच्चे लाइक करते हो ना, वो चीज़ आप डाल दीजिएगा इसके ऊपर से। और ऊपर से वापस से चिली फ्लेक्स ऑरिगेनो या पिज़्ज़ा सीजनिंग आप डाल सकते हो। और यहाँ पे एक पैन लिया था जिसको मैंने थोड़ा सा ब्रशिंग कर ली थी, ग्रीस कर लिया था और बिल्कुल धीमी आंच पे अब हम इसको सेक लेंगे जब तक कि हमारा चीज़ जो है मेल्ट नहीं हो जाता है। तो ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, बस एक से डेढ़ मिनट के लिए ढक के इसको मैंने छोड़ दिया था और चीज़ बहुत अच्छे से मेल्ट हो चुका है। गैस को कर देंगे ऑफ और हमारा ये छोटा छोटा पिज़्ज़ा जो है पराठे वाला बन के बिल्कुल तैयार है। एकदम गुलाबी सा पिज़्ज़ा है, आप इसको ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। बच्चे बहुत ही दिल से खाएँगे, मेरे बच्चों को तो बहुत ज़्यादा पसंद आया ये, तो आप भी इसको ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। कुछ हेल्दी सी यूनिक सी रेसिपी है, तो आज की रेसिपी आपको कैसे लगी है मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा। और ये मेरे स्टाइल वाला ये कुछ डिफरेंट सा पिज़्ज़ा आपको कैसा लगा ज़रूर से बताइएगा कमेंट करके। और हाँ, कौन सी सिटी से वीडियो देख रहे हो ये भी ज़रूर से बताइएगा। और ये देखिए, चीज़ आप बहुत ज़्यादा डालोगे, मोज़रेला डालोगे तो वो थोड़ा सा स्टिकी स्टिकी आपको दिखेगा। मैंने नॉर्मल वाला जो प्रोसेस चीज़ होता है वो मैंने इस्तेमाल किया है। Thanks for watching. जय श्री गणेश, वाहेगुरु जी।